डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में आप लोग class six exercise tenth A को समझेंगे। चैप्टर का नाम है ratio and Proportion. तो हमें जो है Ratios और Proportion के बारे में स्टडी करना है। फर्स्ट हमसे शुरू करते हैं, बिल्कुल आसान है, जो बेसिक मैं आपको समझाऊं उसको ध्यान से समझना आपने। Express the following as ratio in different ways as shown in example. तो सिंपल क्वेश्चन है, इसमें तो कुछ नहीं करना हमें। जो हमारी ये जो हमें दे रखी है स्टेटमेंट, इसको हमें इन चार फॉर्म्स में लिखना है। फर्स्ट है फ्रैक्शन, नेक्स्ट है रेशियो, नेक्स्ट है रीड एज। क्योंकि रेशियो को हम पढ़ते हैं, जैसे थ्री रेशियो फाइव लिखा हुआ है तो इसको हम रीड कैसे करेंगे, three is to five, three is to five. और सिंपलेस्ट फॉर्म है कि अगर ये फ्रैक्शन कैंसिल होता है तो इसको कैंसिल करो, नहीं होता है तो वही सिंपलेस्ट फॉर्म रहेगी हमारी। तो इसको हम जूम कर लेते हैं थोड़ा ताकि हम आसानी से कर पाएँ। तो फर्स्ट और सेकंड तो सॉल्व्ड है। नेक्स्ट है फिफ्टी मार्क्स टू ट्वेंटी मार्क्स। और एक बात आपको हमेशा याद रखनी है, रेशियो जो है वो यूनिट लेस होती है, रेशियो के पीछे कोई भी यूनिट नहीं लगाई जाती है। ये है फिफ्टी बाई ट्वेंटी, तो फ्रैक्शन में तो आपको ये लिखना है फिफ्टी बाई ट्वेंटी। फिर रेशियो में आपको लिखना है फिफ्टी रेशियो ट्वेंटी, ठीक है। और यहाँ पे रीड एज में लिखना है फिफ्टी इज टू ट्वेंटी, ठीक है। और सिंपलेस्ट फॉर्म में इसको कैंसिल करके लिखना है आपने, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा तो फाइव बाई टू, तो फाइव रेशियो टू, ठीक है, इस तरह से। फिर नेक्स्ट है टेन बाई फाइव, तो यहाँ फ्रैक्शन वाले में लिखना है आपको टेन बाई फाइव, यहाँ पे, यहाँ पे लिखना है टेन रेशियो फाइव, यहाँ पे लिखना है टेन इज टू फाइव, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखना है टेन इज टू फाइव, और यहाँ इसको सॉल्व करके फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, तो यहाँ आएगा टू इज टू वन, ठीक है। फिर नेक्स्ट है हमारा फाइव मीटर टू वन सेंटीमीटर। अब रेशो में आपको एक चीज़ जो ध्यान रखनी है वो ये है कि रेशो तभी निकाली जा सकती है जब दोनों की यूनिट जो है वो सेम हो। अगर सेम नहीं है तब तक हम रेशो नहीं फाइंड आउट कर सकते, अगर आप करेंगे तो गलत आएगा आंसर। यहाँ पे फाइव मीटर है और वन सेंटीमीटर है, तो मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करेंगे हम। एक मीटर में होते हैं सौ सेंटीमीटर, तो पाँच में कितने हो जाएंगे five hundred centimetre to one centimetre. और रेशो में एक वर्ड जो आपको हमेशा मिलेगा वो मिलेगा two, T double O, T sorry T O two. Two से जो पहले होता है वो हमेशा रेशो में जब रेशो को लिखते हैं तो ऊपर आता है और टू के बाद वाला नीचे आता है, ये भी आपको विशेष ध्यान देना है। तो यहाँ पर टू से पहले फाइव हंड्रेड सेंटीमीटर और नेक्स्ट है वन सेंटीमीटर, तो फाइव मीटर को हमने लिखा फाइव हंड्रेड डिवाइड बाई वन, तो यहाँ पर तो आएगा फाइव हंड्रेड डिवाइड बाई वन, फिर यहाँ पे आएगा आपका फाइव हंड्रेड is to one, five hundred is to one. यहाँ पे इसको आपने लिखना है इज टू बीच में लगा के फाइव हंड्रेड इज टू वन, ठीक है। और लास्ट में इसकी सिंपलेस्ट फॉर्म आगे तो ये कैंसिल होगा नहीं, तो सिंपलेस्ट फॉर्म में भी सेम आ जाएगा फाइव हंड्रेड रेशियो वन। फिर नेक्स्ट है रुपीज़, दोनों सेम है, तो यहाँ पे हम फिल करेंगे one twenty divide by two hundred. फिर यहाँ पे हम इसको रेशियो में लिख देंगे वन ट्वेंटी रेशियो टू हंड्रेड। फिर यहाँ पे हम इसको लिखेंगे five, one twenty is to two hundred, और यहाँ पे हमें इसको कैंसिल करके लिखना है, तो जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो यहाँ आ जाएगा थ्री रेशियो फाइव। फिर नेक्स्ट है वन ट्वेंटी सेंटीमीटर वन मीटर। अब आप ध्यान दें यहाँ पर वन सिक्सटी तो सेंटीमीटर है लेकिन वन मीटर है, तो मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो ये स्टेटमेंट बन जाएगी वन सिक्सटी टू हंड्रेड सेंटीमीटर। तो फर्स्ट कॉलम में हम लिखेंगे वन सिक्सटी डिवाइड बाय हंड्रेड, यहाँ लिखेंगे वन सिक्सटी रेशियो हंड्रेड, यहाँ लिखेंगे वन सिक्सटी इज टू हंड्रेड, और यहाँ पे इसको कैंसिल करेंगे तो वन सिक्सटी डिवाइड बाय हंड्रेड लिख के कैंसिल करते हैं, जीरो से जीरो कैंसिल, टू फाइव जा टेन, टू एट जा सिक्सटीन, तो यहाँ आ जाएगा एट इज टू फाइव, फाइव, ठीक है। फिर नेक्स्ट है हमारा ट्वेंटी मिनट टू थ्री मिनट, तो ये तो सिंपल है, यहाँ आ जाएगा ट्वेंटी बाई थ्री, यहाँ आ जाएगा ट्वेंटी रेशियो थ्री, यहाँ आ जाएगा ट्वेंटी इज टू थ्री, और यहाँ आएगा ट्वेंटी रेशियो थ्री, ठीक है, क्योंकि सिंपलेस्ट फॉर्म यही है। फिर नेक्स्ट है eight hour to one day. अब एट तो आवर्स हैं, वन डे है, तो वन डे को आवर्स में चेंज करेंगे तो एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं, तो यहाँ आ जाएगा एट डिवाइड बाई ट्वेंटी फोर, ठीक है, यहाँ आ जाएगा एट रेशियो ट्वेंटी फोर, यहाँ आ जाएगा एट इज टू ट्वेंटी फोर, और यहाँ हमें इसको कैंसिल करके लिखना है तो eight by twenty four, eight three जा कितना होता है ट्वेंटी फोर, तो यहाँ पे आ जाएगा वन रेशियो थ्री, ठीक है। फिर नेक्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं हम, हमारा सेकेंड सम। सेकेंड में है represent the following as the ratio of first number to the second number and write it in the simplest form, और इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखो। तो हमें करना क्या है, first number to the second number, ठीक है, first number to the second number. तो हमें क्या करना है, पहले इसको, अ, रेशियो में रिप्रेजेंट करना है, फिर सिंपलेस्ट फॉर्म। तो रेशियो में रिप्रेजेंट करने के लिए सिक्स इज टू नाइन। फिर जब सिंपलेस्ट फॉर्म बनानी है तो यहाँ पे आपने देख लेना क्या ये कैंसिल होता है, बिल्कुल। तो आपने रफ में इसको क्या कर देना है, कैंसिल, टू थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, तो सिंपलेस्ट फॉर्म जो है इसकी वो क्या बनेगी, टू रेशियो थ्री, ठीक है। इसी तरह आपने सारे करने हैं। नेक्स्ट है एटीन रेशियो इज टू भी बोल सकते हैं आप, थर्टी सिक्स, ये लिख दिया। फिर इसको कैंसिल कर लेते हैं रफ में, एटीन टू जा थर्टी सिक्स, तो ये आ गया वन, सिंपलेस्ट फॉर्म इसकी आ जाएगी वन इज टू टू। फिर नेक्स्ट है फोर्टीन ratio seven, ठीक है। तो इसकी सिंपलेस्ट फॉर्म आ जाएगी fourteen divide by seven, seven one जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, सिंपलेस्ट फॉर्म आ जाएगी टू रेशियो वन। फिर नेक्स्ट है थर्टी सिक्स ratio एट, तो इसको लिखेंगे थर्टी सिक्स ratio एट, तो इसको कैंसिल कर लेते हैं हम, फोर टू जा एट, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, तो ये आ जाएगा नाइन। सिंपलेस्ट फॉर्म जो है इसकी वो आ जाएगी नाइन रेशियो टू, ठीक है। फिर है हमारा नाइन्टी सिक्स थर्टी सिक्स, तो पहले तो हमें इसको रेशो में लिखना है तो ऐसे, फिर कैंसिल कर लेते हैं इसको, फोर पे हो जाएगा कैंसिल, फोर टू जा एट, हाँ फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, फोर टू जा एट, वन बजेगा सिक्सटीन, फोर फोर जा सिक्सटीन, ठीक है। तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर, थ्री पे भी कैंसिल हो रहा है, सॉरी आगे थ्री थ्री जा नाइन, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो ये आ जाएगा सिंपलेस्ट फॉर्म आ जाएगी eight ratio three, eight is to three. फिर है नाइनटीन और फोर्टीन, तो ये तो सिंपलेस्ट फॉर्म भी इसकी यही है, क्यों? क्योंकि ये कैंसिल तो होगा नहीं। फिर आता है हमारा थर्ड सम। थर्ड सम में हमें क्या करना है, जो हमें डायग्राम दे रखा है उसको हमें स्टडी करना है। पहले तो determine and state which rows have same ratio, कौन कौन सी रो की रेशो सेम है। चार रो है यहाँ पे, रेशो किसकी निकालनी है हमें, टू से पहले है बी, फिर है फ्लावर, तो पहले हमें बी को काउंट करना है फिर फ्लावर को। तो फर्स्ट वाले की रेशो देखते हैं क्या बनेगी, टू और यहाँ पे फ्लावर कितने हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, तो टू रेशो फाइव है फर्स्ट रो की। सेकंड है वन और थ्री, वन रेशो थ्री। फिर है टू और यहाँ पे है one two three four five six, तो टू रेशो सिक्स, और ये कैंसिल भी होता है टू की टेबल पे, तो वन रेशो थ्री, क्योंकि टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, तो टू रेशो थ्री को हम लिख सकते हैं वन रेशो थ्री। फिर है टू और टू, तो टू रेशो टू, इसको हम लिख सकते हैं वन रेशो वन, तो किसके बराबर है, सेकंड और थर्ड, तो हम लिखेंगे second and third have same number of same ratio. फिर नेक्स्ट है हमारा बाउल्स, बॉल्स टू एप्पल्स, तो फर्स्ट वाले में है टू और थ्री, तो फर्स्ट की रेशो बनेगी टू रेशो थ्री। फिर नेक्स्ट की बनेगी थ्री फोर, थ्री रेशो फोर। फिर नेक्स्ट की बनेगी फोर और सिक्स, तो फोर रेशो सिक्स जो है, अब फोर और सिक्स कैंसिल भी होते हैं, four by six, two two जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, तो ये रेशो जो है two ratio three, two is to three. और लास्ट है वन इज टू थ्री, तो कौन बराबर हैं, ये दोनों, और ये दोनों कौन है, वन और थ्री, तो इसका आंसर आ जाएगा वन एंड थ्री। सेम है अगला सम फोर्थ, इसमें भी हमें यही काम करना है, determine and state which rows have different ratio. यहाँ पे हमें बताना है किन की रेशो डिफरेंट है, कुछ की सेम आ जाएगी तो हमें डिफरेंट बतानी। तो इसमें है तीन बॉयज़ हैं और फुटबॉल कितने हैं, तीन, तीन छः, तीन नौ, तो ये आएगा थ्री रेशियो नाइन, और इसको सॉल्व करेंगे तो वन रेशियो थ्री, ठीक है, क्योंकि थ्री थ्री जा नाइन होता है। फिर नेक्स्ट है वन और फोर, तो यहाँ आएगा वन रेशियो फोर, फिर आएगा one ratio three, one ratio three, फिर आएगा टू और सिक्स, टू रेशो सिक्स, तो इसको भी कैंसिल करेंगे तो वन रेशो थ्री आ जाएगा। तो हमें बताना था which rows have different ratio, किसकी रेशो डिफरेंट है, तो हम यहाँ लिखेंगे only two is different, only two is different, क्योंकि बाकी सबकी देखो सेम आ रही है। फिर इसके नेक्स्ट पार्ट में देखते हैं boys to the cost of book in rupees. यहाँ पे बुक है टू, यहाँ मनी कितनी है फोर हंड्रेड, है ना, फोर हंड्रेड नहीं, हम इसको एक एक नोट को गिनेंगे, चार नोट हैं यहाँ पे, तो ये हो जाएगा टू रेशो फोर और इसको कैंसिल करेंगे तो वन रेशो टू। फिर हम देखते हैं यहाँ पे हैं चार और ये कितने हैं एक दो तीन चार पाँच, तो फोर रेशो फाइव। फिर है थ्री और यहाँ पे है सिक्स, तो थ्री रेशो सिक्स को हम लिख सकते हैं वन रेशो टू। फिर है थ्री फोर फाइव और फाइव इज टू टू, तो इसमें अलग कौन है सेकंड एंड फोर्थ, क्योंकि फर्स्ट और थर्ड सेम है। फिर नेक्स्ट आता है हमारा अगला क्वेश्चन फिफ्थ, इसमें है there are thirty five girls and forty five boys in a class. तो नंबर ऑफ गर्ल्स हमने लिखा थर्टी फाइव, बॉयज़ हमने लिखा फोर्टी फाइव, तो टोटल कितने हो गए स्टूडेंट एटी, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें जब रेशो निकालनी है तो रेशो में आपको टू वर्ड दिखाई देगा, वो उस पर आपका ध्यान जाना चाहिए, उससे पहले कौन है और उसके बाद कौन है। तो फर्स्ट वाले में टू से पहले गर्ल्स, बाद में है बॉयज़, तो रेशो जब हम निकालेंगे तो हम लिखेंगे ratio is equal to girls ऊपर और बॉयज़ नीचे, जो टू से पहले वो आएगा ऊपर, जो टू के बाद वो आएगा नीचे। तो हमने इसको लिखा number of girls thirty five divide by forty five, five की टेबल आपको आती होगी, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, तो रेशियो आ गई हमारी सेवन इज टू नाइन। फिर नेक्स्ट हमें निकालनी है number of girls to total number of student, तो टू से पहले नंबर ऑफ गर्ल्स, तो इस रेशो में ऊपर आएगा गर्ल्स, नीचे आएगा टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट हमारे हो जाएंगे एटी। हमने इसको कैंसिल किया, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव सिक्सटीन जा एटी, तो आंसर आ गया सेवन इज टू सिक्सटीन। फिर नेक्स्ट है हमारा six question, find the ratio of the following in lowest form. तो इनकी रेशो जो है हमें लोएस्ट फॉर्म में निकालनी है। तो हम पहले क्या करेंगे, पहले तो हम चेक करेंगे क्या यूनिट सेम है। यहाँ पर फर्स्ट में ही यूनिट अलग है, सेवेंटी फाइव तो पैसे हैं, फाइव रुपीज़ है। और जब भी आप रेशो निकालें तो एक बात और मेरी ध्यान रखें कि हमेशा बड़ी यूनिट को छोटी में बदलें, तो आपको बिल्कुल आसानी से आप कर पाएंगे बड़ी यूनिट को छोटे में। अब यहाँ पे है रुपए और पैसे, तो आपको याद रखना है रुपए से पैसे, इनमें हंड्रेड का गैप है, अगर ऊपर से नीचे आओगे तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई और अगर नीचे से ऊपर जाओगे तो हंड्रेड से डिवाइड। तो अभी हमने क्या करना है, रुपए से पैसे बनाने हैं तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई। तो इस स्टेटमेंट को हम दोबारा लिखेंगे, सेवेंटी फाइव को तो पैसे ही लिखेंगे, फिर टू, फिर आप लिखोगे फाइव हंड्रेड पैसे, क्योंकि एक रुपए में सौ पैसे तो पाँच रुपए में कितने हो जाएंगे पाँच सौ। अब टू से पहले वाले को ऊपर लिखा जाता है तो सेवेंटी फाइव, टू के बाद वाले को नीचे तो फाइव हंड्रेड।
अब अगर आपको 25 की टेबल आती है तो बहुत बेहतर है, नहीं आती तो पाँच पे भी आप काट सकते हो इसको। तो मैं इसको काटता हूँ 25 पे, तो 25 थ्री जा सेवेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी, ज़ीरो, तो ये आ गया थ्री इज टू ट्वेंटी, ठीक है। इस तरह से आपको करना है। नेक्स्ट है किलोग्राम और ग्राम। तो एक ग्राम, एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम होते हैं, तो सात में कितने हो जाएंगे, सात हज़ार ग्राम, टू सात सौ ग्राम, ठीक है। अब टू से पहले वाले को ऊपर रख देंगे, seven thousand divide by seven hundred, two zero से टू जीरो कैंसिल, सेवन टेन जा सेवेंटी, तो नीचे आ गया वन, ऊपर आ गया टेन, तो टेन रेशियो वन, ठीक है। यूनिट कन्वर्जन अगर आपको देखना है तो मेरी एक अलग से वीडियो भी है how to convert units या फिर यूनिट कन्वर्जन, तो वो भी आप देख सकते हो इसके लिए अगर आपको और अच्छे समझना है तो। नेक्स्ट है डजन स्कोर। अब आपको याद रखना है वन डजन में ट्वेल्व थिंग्स होती हैं, जैसे आप एक दर्जन केले खरीदेंगे तो बारह केले मिलेंगे आपको, और स्कोर में होती है वन स्कोर में होती है ट्वेंटी, ठीक है, कितनी होती हैं ट्वेंटी। तो अब यहाँ पे तीन डजन है तो स्टेटमेंट को दोबारा बनाते हैं, तीन डजन है, एक में होती है बारह, तो तीन में कितनी हो जाएंगी छत्तीस, टू दो स्कोर हैं, एक स्कोर में बीस तो दो में कितनी हो जाएंगी चालीस, ठीक है। तो अब हम इसको कर देंगे कैंसिल, थर्टी सिक्स बाई फोर्टी, तो ये आ जाएगा फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, फोर टेन जा फोर्टी, तो आंसर आ गया नाइन रेशो टेन। तो इस चीज़ को आपने नोट रखना है, one dozen twelve, one score twenty. फिर नेक्स्ट है three metre five centimetre to thirty five centimetre. अब यहाँ पे है three metre plus five centimetre, ठीक है, इसको प्लस में भी हम लिख सकते हैं। थ्री मीटर है तो वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर, तो थ्री में कितने हो जाएंगे थ्री हंड्रेड प्लस फाइव, तो ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड फाइव सेंटीमीटर। तो अब स्टेटमेंट को रीराइट करते हैं हम दोबारा से, three zero five centimetre to thirty five centimetre, ठीक है, तो ये हो गया। अब इसको हम कैंसिल करेंगे, three zero five divide by thirty five, तो फाइव की टेबल पे आप कैंसिल कर सकते हैं इसको, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी फाइव वन जा फाइव, तो आंसर आ जाएगा सिक्सटी वन रेशियो सेवन, ठीक है। फिर नेक्स्ट है हमारा फोर्टी एट मिनट्स हैं, टू आवर फिफ्टी मिनट्स हैं, तो फर्स्ट वाला तो सही है स्टेटमेंट, फोर्टी एट मिनट्स टू, अब यहाँ पे हमें टू आवर्स को मिनट्स में चेंज करना है, तो वन आवर में सिक्सटी मिनट, टू आवर में वन ट्वेंटी, और प्लस में एक्स्ट्रा मिनट कितने हैं फिफ्टी, तो ये हो जाएंगे वन सेवेंटी, तो यहाँ लिखेंगे हम वन सेवेंटी मिनट। अब इसकी रेशियो निकालते हैं forty eight divide by one seventy, तो अब आप इसको टू पे कैंसिल कर सकते हो, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, ऊपर तो ट्वेंटी फोर आएगा, नीचे आएगा टू सिक्स, टू एट जा सिक्सटीन, टू फाइव जा टेन, तो आंसर आ जाएगा twenty four is to eighty five. ठीक है, इस तरह से आपको करना है। नेक्स्ट है हमारा सेवन सम। सेवन्थ में है राज अर्न्स, राज जो है कमाई करता है पच्चीस हज़ार रुपये per month, twenty five thousand per month. तो हमने लिखा अर्निंग्स है उसकी twenty five thousand per month, savings है फाइव थाउजेंड, तो उसमें से वो सेव करता है पाँच हज़ार, तो बाकी क्या करता है, खर्चा कर देता है। तो एक्सपेंडिचर हमने निकाल दिया twenty five thousand minus five thousand, तो ये आ गया एक्सपेंडिचर ट्वेंटी थाउजेंड। तो अब हमें रेशियो जब निकालनी है तो टू से पहले हम देखेंगे क्या है अर्निंग, तो अर्निंग को रखेंगे ऊपर ए पार्ट में और सेविंग है बाद में, तो इसको रखेंगे नीचे। तो ये आ गया अर्निंग थी हमारी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड ऊपर लिखा हमने, सेविंग नीचे लिखा। अब इसको कैंसिल करेंगे, थ्री जीरो से थ्री जीरो कैंसिल, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो आंसर आ गया फाइव इन बाई वन। और इसको जब हम रेशियो में लिखेंगे तो फाइव इज टू वन। फिर नेक्स्ट हमें निकालना है अर्निंग टू एक्सपेंडिचर, अर्निंग ऊपर लिखेंगे एक्सपेंडिचर नीचे। तो एक्सपेंडिचर क्या है, खर्चा, तो खर्चा हमने ऑलरेडी निकाल रखा है ट्वेंटी थाउजेंड, तो हम लिखेंगे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड ऊपर और ट्वेंटी थाउजेंड नीचे। तो इसको करेंगे कैंसिल, थ्री जीरो से three zero, four five, five four जा ट्वेंटी और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो ये आ जाएगा फाइव बाई फोर। और इसको जब हम रेशियो बनाएंगे तो five is to four. Next हमारा eight sum, the length and breadth of a rectangular field are twenty and fifteen. तो ये होता है रेक्टेंगल, लेंथ इसकी है ट्वेंटी, ब्रेड्थ है फिफ्टीन, सामने वाली साइडें ऑलरेडी बराबर होती हैं। Find the ratio of length to breadth, to से पहले लेंथ है बाद में ब्रेड्थ है, तो रेशियो कितनी आएगी, ऊपर हमें लिखना है लेंथ, नीचे लिखना है ब्रेड्थ। अब ऊपर कितना आएगा, लेंथ कितनी है ट्वेंटी डिवाइड बाय फिफ्टीन, फाइव की टेबल आपको आती होगी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो रेशियो आ गया फोर इज टू थ्री। ठीक है, इस तरह से आपको करना है। फिर नेक्स्ट है हमारा ninth sum, compare the following ratio and find the smallest ratio. अब कंपेयर कैसे करना है वो आप सीखें। सबसे पहले तो हमें जो रेशो है उसको फ्रैक्शन में लिख लेना है, सेवन बाई सिक्स और ट्वेंटी फोर बाई नाइन। अब वैसे तो ये कैंसिल हो रहा है तो आप कैंसिल भी कर सकते हैं इसको, थ्री की टेबल में कैंसिल हो रहा नहीं है तो और आसान हो जाएगा। थ्री थ्री जा नाइन, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर। अब आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करनी है, याद रखना है जिसके ऊपर वाले से शुरू कर रहे हो वह उसके ही नीचे आएगा। जैसे ऊपर सेवन है तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन इसके नीचे आएगा। बहुत से बच्चे यहाँ गलती कर देते हैं, नीचे से स्टार्ट करते हैं, गलत है। ऊपर जो है फर्स्ट तो उसकी मल्टीप्लाई नीचे वाले के साथ करके यहाँ लिख देनी, फिर इधर ऊपर वाले की इसके साथ करो तो इधर ही आएगा, जिधर का ऊपर वाला उसी तरफ वो स्टेटमेंट लिखी जाती है। एट सिक्स जा फोर्टी एट, तो अब कौन बड़ा कौन छोटा है, तो ट्वेंटी वन इसमें ट्वेंटी वन जो है इसमें छोटा है और फोर्टी एट बड़ा है, तो मतलब इधर वाली जो स्टेटमेंट है, इधर वाली रेशियो जो है वो ग्रेटर है और इस तरफ वाली छोटी है, तो हमें स्मॉलर रेशियो लिखनी है। तो दोनों में से छोटी कौन हुई, जो ट्वेंटी वन के ऊपर है। ट्वेंटी वन के ऊपर कौन है, सेवन इज टू सिक्स, तो हमारी smaller ratio is seven is to six. फिर नेक्स्ट है फोर बाई सेवन और फाइव बाई एट, ठीक है। अब इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, फोर ऊपर है तो फोर की मल्टीप्लाई एट के साथ फोर थ्री जा फोर एट जा थर्टी टू, फिर फाइव की मल्टीप्लाई इधर ऊपर वाला है फाइव तो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, कौन छोटा है दोनों में से थर्टी टू, थर्टी टू के ऊपर है फोर इज टू सेवन, तो हमारा हम लिखेंगे answer the smaller ratio is four ratio seven, ठीक है। फिर नेक्स्ट है हमारा टेंथ सम, इसमें हमें गिवन है in a bag there are twenty four red balls, तो हमने लिखा red ball twenty four, green ball है ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन लिख दिया। What is the ratio of green ball to the total number of balls, तो हमें बताना है what is the ratio of green ball, green ball की ratio to the total number, तो टू से पहले है ग्रीन बॉल, तो हम लिखेंगे रेशियो जब निकालेंगे ग्रीन बॉल को ऊपर और नीचे लिखेंगे टोटल बॉल, और टोटल हमने पहले से ही कर लिया है, कितना आ गया फोर्टी फाइव, तो हम यहाँ लिखेंगे twenty one divide by forty five, तो कैंसिल करेंगे थ्री पे थ्री सेवन या ट्वेंटी वन, थ्री वन या थ्री, थ्री फाइव या फिफ्टीन, तो आंसर आ गया सेवन इज टू फिफ्टीन। फिर नेक्स्ट है हमारा eleven sum, in a restaurant there are forty five guest for a party, एक पार्टी के लिए कितने गेस्ट आए हुए हैं फोर्टी फोर, तो टोटल गेस्ट हमने लिखा फोर्टी फोर। फिर each one was provided with a burger, हर एक को एक एक बर्गर दिया गया। Eleven of them were given burger without onion, ग्यारह को कौन सा बर्गर दिया गया, who get burger without onion, ग्यारह, और बाकी जो बचे उनको अनियन वाला, तो who ate burger with onion, four total में से फोर्टी फोर में से इलेवन को माइनस किया थर्टी थ्री, तो ये आ गया। अब हमें जो रेशो निकालनी है वो क्या है, टू से पहले है guest who ate burger with onion, तो ऊपर लिखा हमने विद अनियन, नीचे लिखा टोटल गेस्ट जो प्रेजेंट थे उनके साथ रेशो निकालनी है, तो ऊपर जिन्होंने अनियन वाला खाया थर्टी थ्री, नीचे टोटल फोर्टी फोर, इनको कैंसिल किया इलेवन पे, इलेवन थ्री जा ट्वेंटी फोर, इलेवन फोर जा फोर्टी फोर, तो थ्री इज टू फोर ये हमारा आंसर है। फिर नेक्स्ट है हमारा twelfth question, out of thirty fruits, total fruit हैं थर्टी, थर्टीन आर मैंगो, तो मैंगोज के हैं थर्टीन, तो रिमेनिंग है ऑरेंज, तो ऑरेंज हमने निकाला थर्टी, टोटल में से थर्टीन को माइनस किया सेवनटीन, तो हमारे पास है what is the ratio of orange to that of mango, तो ऑरेंज के साथ रेशो निकालनी है मैंगो की, तो ऑरेंज हमने लिखा सेवनटीन ऊपर और जो हमारे मैंगोज हैं वो थर्टीन नीचे, तो ये कैंसिल तो होते नहीं, तो यही रेशो आ जाएगी सेवनटीन इज टू थर्टीन। फिर है थर्टीन सम हमारा, Two numbers are in ratio, बिल्कुल सिंपल है, दो नंबर्स की रेशो दे रखी है हमें और सम। जब भी आपको किन्हीं भी दो नंबर या दो एंगल की रेशो दे रखी हो और उनका सम दे रखा हो तो आपने यही मेथड जो है हर बार यूज़ करना है। वो मेथड क्या है कि रेशो हमारी गिवन है तो आपने क्या करना है, इनका टोटल कर लेना है, रेशो का टोटल। तो हम लिखेंगे सम ऑफ रेशो या फिर total of ratio eight plus seven fifteen. तो ये फिफ्टीन का हम यूज़ करेंगे, कैसे करेंगे, और सम जो है नंबर्स का दे रखा है वो सिक्सटी है। तो फर्स्ट नंबर कैसे निकालेंगे आप, जो निकालना है उसकी रेशो ऊपर, फर्स्ट निकालना है तो फर्स्ट की रेशो ऊपर, टोटल ऑफ रेशो नीचे और मल्टीप्लाई करेंगे उनका सम। ठीक है, ये फॉर्मूला आपने याद रखना है, जो नंबर निकालना है उसकी रेशो ऊपर, टोटल रेशो नीचे और मल्टीप्लाई बाय सम। ठीक है, तो यहाँ पे कैंसिल करेंगे पंद्रह चौके साठ, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, एट फोर जा थर्टी टू, तो फर्स्ट नंबर आ गया थर्टी टू। फिर नेक्स्ट सेकंड नंबर निकालना है तो सेकंड रेशो का इस्तेमाल करेंगे, second ratio divide by fifteen, total of ratio है और मल्टीप्लाई सिक्सटी, तो फोर पे कैंसिल होगा, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, तो सेकंड नंबर आ गया हमारा ट्वेंटी एट। देखो कितना आसान मेथड है। फिर है हमारा नेक्स्ट सम, सेम इससे मिलता जुलता है, sum of two angle is ninety degree, दो एंगल्स का सम नाइन्टी डिग्री है और दोनों एंगल की रेशो भी दे रखी है। सम दे रखा हो, रेशो दे रखी हो तो कैसे निकालना है, फिर से आप क्या करोगे, गिवन जो रेशो है two ratio three, total of ratio या sum of ratio two plus three five. अब सम ऑफ एंगल हमें गिवन है नाइन्टी डिग्री, तो हम कैसे निकालेंगे फर्स्ट एंगल, जिस, जिस नंबर वाला एंगल निकालना है, फर्स्ट निकालना है तो फर्स्ट की रेशो ऊपर, टोटल ऑफ रेशो नीचे और multiply by sum of angles. तो इसको कैंसिल कर देते हैं, फाइव पे एटीन आ जाएगा, एटीन टू जा थर्टी सिक्स। फिर आएगा सेकेंड एंगल, सेकेंड रेशो लेंगे फिर three by five multiply ninety five पे कैंसिल करेंगे एटीन, थ्री एटीन जा फिफ्टी फोर, तो सेकेंड एंगल आ गया हमारा फिफ्टी फोर डिग्रीज। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम इसी से मिलता जुलता है, इसमें है the sum of angles. Next है हमारा फिफ्टीन सम, इसमें है the sum of angles of a triangle is one, one eighty degree. तो सम ऑफ ट्रायंगल, एक ट्रायंगल के तीनों एंगल का जोड़ जो है वो वन एटी डिग्री है, तो हमें तीनों एंगल की रेशो दे रखी है वन टू थ्री, तो सेम रूल अप्लाई करेंगे हम, सम ऑफ रेशो निकालेंगे one plus two plus three six, फिर सम ऑफ एंगल जो है वो वन एटी डिग्री है, तो फर्स्ट जब एंगल हम निकालेंगे तो फर्स्ट रेशो का यूज़ करेंगे, तो one by total of ratio कितना है सिक्स, सिक्स पे इसको कैंसिल करते हैं, सिक्स थ्री जा एटीन, तो थर्टी, और थर्टी की वन से मल्टीप्लाई तो thirty degree first angle. Second angle जब निकालेंगे तो सेकंड रेशो का यूज़ करेंगे टू बाई सिक्स, तो कैंसिल करते हैं, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, थ्री पे इसको कैंसिल करो सिक्सटी। ठीक है, फिर नेक्स्ट है हमारा Third ratio, third ratio three है तो three by six multiply one eighty, तो सिक्स थ्री जा एटीन, थर्टी, थर्टी थ्री जा नाइन्टी। तो तीनों एंगल आ गए हमारे, फर्स्ट थर्टी, सिक्सटी और नाइन्टी। नेक्स्ट है हमारा सिक्सटीन सम लास्ट है, इसमें है divide fifteen hundred rupees between Ania and Biju in the ratio five is to seven. तो इस रेशो में हमें बांटना है, तो फिर से हम लिखेंगे गिवन रेशो, फिर हम लिखेंगे total of ratio five plus seven twelve, फिर हम लिखेंगे टोटल मनी जो हमें बांटनी है वो है फिफ्टीन हंड्रेड। तो कैसे यूज़ करेंगे हम, फर्स्ट आनिया जो पैसे लेगी वो कितने आएंगे, उसकी रेशो आनिया की five divide by total of ratio multiply total money. तो हम यहाँ पे कैंसिल करते हैं ट्वेल्व पे, तो यहाँ आएगा वन ट्वेंटी फाइव और वन ट्वेंटी फाइव की फाइव के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आ जाएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव रुपीज़। तो आनिया को मिलेंगे छः सौ पच्चीस रुपये। बीजू कितने पाएगा रुपये, सेवन उसकी रेशो है, divide by twelve multiply by fifteen hundred. तो ट्वेल्व पे आप कैंसिल करेंगे फिर से वन ट्वेंटी फाइव आएगा, सेवन के साथ इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा एट सेवेंटी फाइव रुपीज़। तो बीजू को मिलेंगे आठ सौ पचहत्तर रुपये। तो ये थी बच्चों एक्सरसाइज टेंथ ए जिसको हमने कंप्लीट किया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपनी राय बताएं कि आपको कैसा लगा। धन्यवाद।